क्या आपको पेरीफेरल न्यूरोपैथी डेवलप हो रही है, जिसकी वजह से आपके हाथों में जलन होती है, आपके पैरों में जलन होती है, आप चलते हैं तो आपको एक ऐसी फीलिंग आती है जैसे आप घास पे चल रहे हों, कारपेट पे चल रहे हों, आपको आपके ही तलवे मोटे फील होते हैं, सुइयाँ से चुभने की फीलिंग रहती है, आपको पैरों के सेंसेशन में, हाथों के सेंसेशन में थोड़ा सा कमी आ गई है, गर्म की फीलिंग, ठंडे की फीलिंग कम होती है, आपको ऐसा लगता है कि कीड़ चींटियाँ सी चल रही हैं या फिर सुइयाँ सी चुभोई जा रही हैं। डियर फ्रेंड्स, यदि ऐसे लक्षण हैं तो ये पेरीफेरल न्यूरोपैथी के लक्षण होते हैं। आज हम इसी महत्वपूर्ण टॉपिक के ऊपर चर्चा करेंगे कि ये समस्या क्यों डेवलप होती है, क्या कारण है जिससे ये दिक्कत डेवलप हो रही है, क्योंकि यदि हम कारण बड़ा ही किसी भी डिजीज़ में इम्पॉर्टेंट होता है। यदि हम कारण जान जाएं तो बीमारी को काफ़ी हद तक ठीक कर सकते हैं या फिर ठीक होने में उसे काफ़ी मदद मिल जाती है। डियर फ्रेंड्स, साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस समस्या को ठीक करने की जो सबसे असरदार तीन होम्योपैथिक दवाइयां हैं, जिनको मैं खुद भी अपनी क्लिनिक में यूज़ करता हूं, जिनके रिजल्ट मैं खुद अच्छा पाया हूं। डियर फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट बात, ये बहुत ही ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है, आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे आपको अच्छा फ़ायदा मिले और पूरे तरीके से फ़ायदा ले पाएँ। हमारे शरीर में नसें होती हैं जो हमारी टच की फीलिंग के लिए, सेंसेशन के लिए, हॉट कोल्ड की फीलिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, जिससे हमें पता चलता है कि कोई भी चीज़ ठंडी है, गर्म है या फिर कहीं टच हो रहा है। इसके लिए नसें रिस्पॉन्सिबल होती हैं या फिर नर्व नर्व्स रिस्पॉन्सिबल होती हैं, जिसे सेंट्रल नर्वस सिस्टम कहते हैं, और ये सेंसरी नर्व के थ्रू गवर्न होती हैं। इसी नसों में समस्या हो जाए, इसी नस में डैमेज हो जाए तो ये समस्या डेवलप हो जाती है, ये तकलीफ़ हो जाती है, जिसे पेरीफेरल न्यूरोपैथी कहते हैं। समस्या के डेवलप होने के कुछ महत्वपूर्ण से कारण होते हैं। इन कारणों की अगर हम बात करें तो पहला यही होता है कि यदि आप डायबिटिक हैं, लंबे समय से डायबिटिक हैं और शुगर आपका कंट्रोल नहीं है, अच्छा कंट्रोल नहीं है, तो आपको ये दिक्कत डेवलप हो सकती है। यदि आप थायराइड की बीमारी से सफ़र कर रहे हैं या फिर थायराइड आपका अनकंट्रोल है, आप में न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी हो रही है, B one, vitamin B one, B six, B twelve की डेफिशिएंसी अगर है तो आपको ये दिक्कत देखने को मिल सकती है। यदि लीवर का आपका अच्छे से काम नहीं कर रहा है, लीवर की बीमारियों से आप सफ़र कर रहे हैं या फिर लीवर में कोई बीमारी डेवलप हो रही है तो ये दिक्कत डेवलप हो सकती है। किडनी की समस्याओं में भी ये दिक्कत देखने को मिलती है। यदि आपकी नसों में इन्फेक्शन हो रहा है या फिर इन्फ्लामेशन हो रहा है तो भी ये दिक्कत डेवलप हो सकती है। यदि आप बहुत ज़्यादा शराब पीते हैं, लंबे समय से शराब पी रहे हैं, इस दिक्कत को ठीक करने की अगर हम बात करते हैं तो पहली मेडिसिन का नाम आता है Secale cor. Secale cor dear friends बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। ये हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम में इस मेडिसिन का अच्छा रोल देखा जाता है।
यदि आपकी नसों में झनझनाहट हो रही है, सुन्नपन की फीलिंग आ रही है, आपका हाथ या पैर ठंडा लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि सुइयां सी चुभ रही हैं, तो आप सिकल कॉर ज़रूर यूज़ करें। इस मेडिसिन की 200 पोटेंसी लीजिए, इसकी चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम में लीजिए। लेने का तरीका ये होगा कि इसकी चार बूंदें एक चम्मच पानी में डालिए और जीभ पे डाल लीजिए। दूसरी मेडिसिन का नाम आता है रेफनस। यदि आपके हाथ पैरों में सुन्नपन रहता है, आपके हाथ पैरों में जलन हो रही है, स्पेशली तलवों में ज़्यादा सुन्नपन देखने को मिल रहा है, तो आप रेफनस यूज़ कर सकते हैं। इस मेडिसिन का एक और इंडिकेशन होता है कि पेरीफेरल न्यूरोपैथी के साथ साथ इस पेशेंट को गैस्ट्रिक कंप्लेंट्स ढेर सारी रहती हैं, उसे बहुत ढेर सारी गैस बार बार पास हो, पास होती रहती है, फ्लैटस पास होता रहता है। ऐसी कंडीशन में राइफनस अच्छा काम करती है। इस मेडिसिन की थर्टी पोटेंसी की चार चार बूंदें सुबह दोपहर शाम तीन बार इफेक्टिव रिजल्ट देगी। लास्ट मेडिसिन का नाम आता है कैडमियम सल्फ। यदि पेरीफेरल न्यूरोपैथी डेवलप हो रही है और पेशेंट को ये फीलिंग आ रही है कि सुइयां सी चुभ रही हैं उसके पैरों में या फिर हाथों में, पेशेंट को ये फीलिंग आती है जैसे चींटियां सी काट रही हैं या फिर चींटियां सी रेंग रही हैं, साथ ही साथ पेशेंट की आंखों के किनारे किनारे डार्कनेस डेवलप हो रही है, तो आप कैडमियम सल्फ यूज़ करिए। इस मेडिसिन की थर्टी पोटेंसी लीजिए, इसकी चार चार बूंदें सुबह दोपहर शाम तीन बार आप लीजिए, अच्छा रिजल्ट पाएंगे। डियर फ्रेंड्स, एक महत्वपूर्ण बात कि ये बहुत ही ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है, वीडियो लोगों के साथ शेयर करिए। पेरीफेरल न्यूरोपैथी से बहुत ढेर सारे लोग सफ़र कर रहे हैं। यदि आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं या फिर ऑनलाइन कंसल्टेशन चाहते हैं तो आप दिए गए नंबर पे कंसल्ट कर सकते हैं या फिर मेरी क्लिनिक पे डायरेक्टली आ सकते हैं। Thank you, thanks for watching.